Hello everyone, welcome to my channel. दो तीन महीने पहले मैंने एक वीडियो डाली थी कि फ्री में कूड़े कचरे में लगा लिए ढेर सारे टमाटर के पौधे, जिसमें मैंने एक ग्रो बैग में खूब सारे kitchen waste, गार्डन वेस्ट और सारा कूड़ा कचरा मिट्टी के साथ डाल करके अपने आप कंटेनर्स में निकले हुए टमाटर के पौधों को लगा करके बताया था। तो जब भी मैं इस तरह से प्लांट्स लगाना बताती हूँ तो ढेर सारे डाउट्स रहते हैं व्यूअर्स के, ख़ास करके नए लोगों के, जो लोग गार्डनिंग में नए हैं, कि इस तरह से kitchen waste और गार्डन वेस्ट डालेंगे जो कि बिल्कुल अभी ताज़ा है और उसके बाद हम डायरेक्ट प्लांट लगा देंगे तो कहीं फंगस तो नहीं लग जाएगी, कीड़े होंगे तो उससे तो कहीं प्लांट्स ख़राब नहीं हो जाएंगे, या कुछ दिनों बाद जब मिट्टी नीचे दबेगी, नीचे का जब वेस्ट डिकम्पोज होगा तो उसका लेवल नीचे हो जाएगा, तो उसके बाद हम क्या करें, खाली जगह पर हम फिर से कूड़ा कचरा डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं उन पौधों का आपको अपडेट दूं और अगर मिट्टी नीचे हो जाए, जैसे कि मेरे भी कंटेनर्स की मिट्टी जो है वो नीचे हो गई है, तो हमें क्या करना चाहिए और मैं क्या कर रही हूँ, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी और डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगी। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए ये है वो ग्रो बैग जिसमें मैंने कूड़े कचरे में टमाटर के पौधे लगा करके दिखाया था और उस वीडियो की लिंक मैं ऊपर आई बटन पर डाल रही हूँ और एंड स्क्रीन पर भी लगा दूँगी, अगर आपने नहीं देखी है तो देख सकते हैं। तो देखिए अब इसमें टमाटर लग चुके हैं और इन टमाटर के पौधों पर एक बार बंदरों ने अटैक कर दिया था, इसलिए इसके आधे टमाटर इसमें आपको कम नज़र आ रहे हैं। करीब इसमें इतने ही टमाटर और लगे थे, जब थोड़े और छोटे थे तो बंदरों ने सारे टमाटर तोड़ दिए थे, पेड़ों को भी झुका दिया था। ये मैंने दोबारा से इन प्लांट्स को फिर से स्टिक से बांधा है, इसलिए इसमें टमाटर थोड़े कम दिख रहे हैं। और देखिए ये है दूसरा ग्रो बैग, ये भी मैंने ठीक उसी तरह से तैयार किया था, तो ये मैं आपको दिखा देती हूँ। उस ग्रो बैग के टमाटर तो कुछ बंदरों ने ख़राब कर दिए, इसलिए आप ये वाले देख लीजिए। और देखिए कितने ज़्यादा टमाटर लगे हैं और अभी भी फ्लावरिंग हो रही है। और जब से मैंने इसे तैयार किया था जिस प्रोसीजर से, उसके बाद से मैंने इनमें कुछ भी नहीं डाला है। तो देखिए ना कहीं कोई कीड़ा है, कोई पौधा ख़राब नहीं हुआ है और बहुत हेल्दी टमाटर हैं। तो आप भी इसी तरह से grow bags तैयार करके प्लांट्स लगा सकते हैं। नीचे की तरफ आपको कूड़ा कचरा डालना है और ऊपर जहाँ पर आपको प्लांट लगाने हैं वहाँ पर आपको तीन चार इंच मोटी मिट्टी और गोबर खाद की लेयर लगानी है और आपके पौधों को कुछ भी नहीं होगा। और जहाँ तक जो ये बात आती है कि मिट्टी नीचे की तरफ दब जाती है, वो बिल्कुल होता है, क्योंकि नीचे का जब मटेरियल डीकम्पोज होगा तो मिट्टी का लेवल नीचे जाएगा। मेरे भी grow bags में आप देख सकते हैं, देखिए ये रूट्स बिल्कुल बाहर आ गई हैं और नीचे तक मिट्टी पहुंच चुकी है। तो जब इस तरह का हो जाए तब आपको क्या करना है देख लीजिए।
तो इसके लिए देखिए, ये मैंने गार्डन की मिट्टी ले ली है, थोड़ी सी एक कंटेनर से निकाल ली है और साथ में ले ली है थोड़ी सी गोबर की खाद। अब इन दोनों को हम मिक्स करेंगे और इस मिक्सचर को हम जो ये मिट्टी नीचे पहुँची है उसके ऊपर डाल देंगे। एक बार मेरे पास एक कमेंट आया था कि जब मिट्टी का लेवल नीचे चला जाए तो फिर से हम उसी प्रोसीजर से ग्रो बैग भर सकते हैं या नहीं, जैसे हमने पहले भरा था ताज़ा kitchen waste डालकर, तो आपको बिल्कुल भी वैसे नहीं भरना है। उससे क्या होगा कि पौधे अब हमारे लग चुके हैं, पौधे थोड़े बड़े हो चुके हैं और अब क्या होगा कि अब अगर हम उसमें kitchen waste ताज़ा डालेंगे तो वो डायरेक्ट स्टेम से टच होगा और उसके बाद पौधे ख़राब हो सकते हैं, फंगस लग सकती है, क्योंकि जो हम kitchen waste डालेंगे वो डीकम्पोज होगा और डीकम्पोज होना एक तरह से kitchen waste का सड़ना ही होता है। तो मिट्टी का लेवल अगर नीचे चला जाता है तो आपको kitchen waste नहीं डालना है, आपको इस तरह से मिट्टी और गोबर खाद का मिक्सचर बना करके डालना है। इससे पौधों को एक तरह से एक एनर्जी भी मिल जाएगी, क्योंकि अभी तक हमने इसमें कोई खाद नहीं डाली है और आपकी जो रूट्स बाहर आई हैं वो भी पूरी तरह से कवर हो जाएँगी। तो देखिए, मैं तो इसी तरह से करती हूँ, जब हमारी ये टमाटर की फसल पूरी हो जाएगी तब मैं ये सारा ग्रो बैग उलट दूँगी और उसके बाद नीचे जितना भी हमने kitchen waste, गार्डन वेस्ट डाला था वो सारा कुछ डिकम्पोज हो चुका होगा और फिर मैं उसे किसी दूसरा बैग भरने में या किसी दूसरे कंटेनर में यूज़ कर लूँगी। तो एक तरह से खाद बनने के साथ-साथ हमारी एक फसल भी तैयार हो जाती है। तो देखिए, मैं तो लंबे समय से इसी तरह से कंटेनर्स तैयार करती आ रही हूँ और किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आती है और इसमें कई तरह के फ़ायदे हैं। एक तो देखिए, डे बाय डे आपके कंटेनर्स की मिट्टी अच्छी होती जाती है, क्वालिटी अच्छी होती जाती है और मिट्टी ताकतवर बनती जाती है। बहुत ज़्यादा खाद के ऊपर डिपेंड रहना नहीं पड़ता है। खासकर हम जैसे लोगों के लिए जो कि शौक़ के तौर पर घरों पर kitchen gardening कर रहे हैं और kitchen gardening में अच्छे रिजल्ट्स पाने के लिए टाइम और एफर्ट थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ता है और घरों की कई और ज़िम्मेदारियों की वजह से हम कई बार बिल्कुल टाइम शेड्यूल के अनुसार प्रॉपर खाद वगैरह नहीं डाल पाते हैं, थोड़ी बहुत भूल चूक हो जाती है। तो उस समय पर ये ज़रूरी हो जाता है कि हमारी जो मिट्टी है वो इतनी ताकतवर हो कि हमें बहुत ज़्यादा खाद पर डिपेंड होना ना पड़े। और अगर लगातार इसी तरह से अगर हम कंटेनर्स की अपनी मिट्टी तैयार करें तो फिर हमें आगे चलकर बहुत ज़्यादा समय देना नहीं पड़ेगा और रिजल्ट्स भी अच्छे मिलेंगे। और आपको मेरे सभी कंटेनर्स में देख लीजिए, इस तरह से सूखे पत्ते और किचन का वेस्ट आपको दिखाई दे रहा होगा। मैं ऐसे ही करती हूँ, किचन का वेस्ट मैं सुखा करके भी रख लेती हूँ, उसे मैं ऊपर की मिट्टी में मिला देती हूँ अगर मुझे ज़रूरत होती है तो, और जो गीला होता है, ताज़ा होता है, उसे मैं नीचे की लेयर में डालती हूँ। जैसे इस बाल्टी में भी मैंने नीचे खूब सारा kitchen waste ताज़ा डाल करके इस बाल्टी को तैयार किया था। मैं ज़्यादातर अपने कंटेनर्स इसी तरह से fill करती हूँ।
और ताज़ा kitchen waste अगर आपने मिट्टी की ऊपर ले, ऊपरी लेयर पर डाल दिया है तो आप उस पर तुरंत प्लांट मत लगाइए। कुछ दिनों के लिए आप धूप में बिल्कुल उन्हें उसे सूखने दीजिए। मिट्टी के साथ जब वो थोड़ा सा मर्ज हो जाए उसके बाद आप उसमें प्लांट्स आराम से लगा सकते हैं। तो अब मैंने रिज़ल्ट भी दिखा दिया कूड़े कचरे में जो मैंने टमाटर के पौधे लगाए थे उनका क्या रिज़ल्ट है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर के इस तरह से प्लांट्स लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ी सी मिट्टी आपको अलग से रखनी है, जब मिट्टी का लेवल नीचे की तरफ हो जाए तो आप उसमें ऊपर थोड़ी सी मिट्टी और खाद का मिक्सचर डाल सकते हैं। सिर्फ आपको इतना ही करना है और आपके बहुत अच्छे पौधे तैयार होंगे। अगर आप इस तरह से grow bags भरते हैं तो अलग से आपको kitchen waste से कंपोस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और कई बार ख़राब भी हो जाती है, सबसे अच्छी तरह से वो नहीं बनती है। लेकिन अगर आप इस तरह से ट्राई करते हैं, grow bags के नीचे अगर आप इस तरह से किचन का वेस्ट, गार्डन का वेस्ट डाल करके ऊपर से मिट्टी की लेयर लगा करके पौधे तैयार करते हैं तो आपके नीचे ही नीचे वेस्ट की, वेस्ट मटेरियल की कंपोस्ट तैयार हो जाएगी। तो बस इसी तरह से आप भी grow bags भर करके अपने घर पर ही ताज़ी सब्जियाँ ले सकते हैं। मैंने भी इसी तरह से सारे अपनी सब्जियों के पौधे लगाए हैं और आगे अपनी गर्मी की सब्जियों की मैं क्या केयर करूँगी, कौन-कौन सी खाद कब क्या कैसे दूँगी, सब कुछ आपके साथ शेयर करूँगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.